सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को गुड मॉर्निंग हैपी संडे और संडे का दिन हमेशा दो वीडियो जाते हैं दो स्टॉक के लिए तो यह मेरा फर्स्ट है और फर्स्ट जो वीडियो में मैं जो आपको बताना जा रहा हूं स्टॉक तो मिलेगा उसके साथ-साथ आपक विए द्यूओ का है है केंसे तकल किया जाता है है how to tackle extremist situation in market सो वह और वीजुद बीजिकली नो की small quantity में trade करें नो केंस समया में आप केंसमेश तो जाता है कंसे में आप बिदिन कैस्ट विदिन कैपिटल अप्टेट कीजिए आप से तेट कीजिए जरूरत नहीं है कि टार्गेट पहुंचना है इस फूर्ड टार्गेट जस्ट भुक मतलब मीझेट से पहले भी आपको जरूरत पर तो आप बूख कर लीजिए फॉर बीगिनर्स अली ताकि आप यह capital को save कर सको capital protection is much important for beginners because बहुत आदमी greed के चलते losses पे losses कर बैठते हैं और आप लोगे काम कीजिएगा stop loss जरूर मेंटेन कीजिए stop loss को जरूर मेंटेन कीजिए over trade ना करें ठीक है तब जाके मार्केट में you will get success यहां दखने इन सब बात को तभी जाएं कि आप ट्रेट में अच्छा सक्सेस कर पाओगे ठीक है ओके चलते हैं लेट ना करते हुए करें करेंगे या फिस सोच रहें करने की वह है axis bank axis bank में हम कल ट्रेट करेंगे तो in axis bank we have to buy above 735 in axis bank you have to buy about 735 and our minimum target will be 741 in axis bank we have to buy about 735 and our minimum target will be 741 we have to short sell below 724 and our minimum target will be 718 we have to short sell below 724 and our minimum target will be 718 18 and our stop loss is six points and our stop loss is six points याद रखिएगा यह जो point है write it down in paper तब जाके आप trade किजिए आप लोग को patience नहीं होता है and this video is total for educational purpose आप प्लीज एनलेसिस करें और जो एक तुम बिगिनर है अभी अभी मार्केट में कुछ ही महीने हुए प्लीज डू पेपर ट्रेड और डमी ट्रेड डमी ट्रेड के लिए बहुत सरे पैसे चीन लेगा और फिर आपको सीखाएगा तब भी बहुत आदमी सीख नहीं पाते हैं तो क्या जरू होता है ड्रमी ट्रेड से पहले सीख लीजिए अपने आपको ट्रेड करना है दोनों में ट्रेड नहीं करना है याद रखिएगा तेंक यू